तो दोस्तों आपका स्वागत है हमारी इस वीडियो में तो दोस्तों चलिए आच चुके हैं कार खाने जो कि यहां पर बिस्कुट बनता है और काफी अच्छा बिस्कुट है खाने में लगता है और चलिए आपको लेकर चलते वहीं पर जहां पर बिस्कुट और मसीन लगी मेरी फिर आपको दिखाते हैं अच्छे से किस्तर के जाने पर काम हो रहा है यह देखिए माइदा सांती मसीन यह जो की लगी हुई देख पादे होंगा इसकी निपर ती है और तिल्ली और फिर माइदे और सक्कर को इसमें मिक्स के जाता है कि यहाँ पर जो है काफी सारे लोग यहाँ पर काम करते हैं अब यह लखनों में जो है बैकरी है बिस्किट की जो कि यहाँ पर हम आए हुए हैं कि बहुत बड़ी टेवल है देख पा रहे होंगे आप यह और इसमें जो है बेलंस से इसको बढ़ाते हैं काफी मेहनत काम है और डालडे से यह बनता है मतलब डालडा पड़ता इसमें सक्कर पड़ती है और तिली भी मतलब फेटने के बाद में तिली इस पे डाल जाती है ताकि खाने में कुछ स्वाद अच्छा मिले और फिर यह रखा हुआ है गिलास जो कि हाथ में लिए हुए हैं इस गिलास से गोल आकार इसका हो जाता है काफी इससे अच्छी मतलब कटिंग हो जाती है कि इससे कटिंग की जाती है अच्छी सब्सक्राइब कर दो में सजा रहे हैं इसको पतल बोलते हैं इस पतल में जो है काड कर रखे जाते हैं फिर जो है सजाने के बाद में इसमें जो है मसीन लगी हुई है इस मसीन में जो है यह पतल को लगा जिया जाता है और यह पसीन यह मसीन जो है लगी है यह मतलब जो है लाइट से इसको आइटोमेट यह घूमती रहती है मसीन यह और अच्छे से पकता रहता है और इसमें जो है लगे हुए में बड़ल लगे हुए है तो यह जलता है फिर जो है दोस्तों आपको वीडियो हमारी कैसी लगी बैकरी वाली अच्छी लगी है तो कॉम्मेंट में बताना तब तक के मिलते हैं कि किसी दूसरी वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत